सो गाइस तो आज की इस video में हम आपको बताएंगे कि किस तरह से हम कंपनी में, यानी कि कोई भी कंपनी हो, उसमें हम Exit light कैसे लगा सकते हैं, यानी कि जो डोर पे लगती है, डोर के ऊपर लगती है Exit light, यानी कि Emergency Exit light किस तरह से हम लगा सकते हैं। तो आज की इस video में हम यही बताने वाले हैं दोस्तों। video बनाएं तो video को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन को कीजिए प्रेस, ताकि आपको मिल सके हमारी आने वाली video की नोटिफिकेशन सबसे पहले। तो सबसे पहले हम डोर की इस लाइट को हम अनबॉक्स करते हैं और अनबॉक्स करने पर कुछ इस तरह की हमारी ये लाइट दिखती है। दोस्तों कंपनी में ये बहुत ज़्यादा लगती है, जो कि कंपनी होती है उनके गेट पे ये इमरजेंसी लाइट बहुत लगती है। जैसे लाइट कट जाए किसी रीजन में, जनरेटर पावर सप्लाई नहीं है, तो उस रीजन में दोस्तों हमारी जो ऑडियंस काम करती है कंपनी में, उनको पता चल सके कि एग्जिट द्वार किधर है। और थोड़ा बहुत लाइट भी इसमें एलईडी जलती है और बहुत फास्ट एलईडी एलईडी ग्लो करती है। तो दोस्तों इस तरह की ये Exit light होती है, जो कि दो लाइट इसमें आती हैं। और आप देख सकते हैं ये हमारा इसका फ्यूज है और ये हमारा फ्यूज ब्लो है और ये हमारा चार्जिंग का है और ये एसी ऑन है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये जो हमारा है नीचे वाला Exit light जलाने वाला है और जो एग्जिट का ये लाइट दे, आप देख सकते हैं कैमरे में, अगर आपको दिख रहा है तो आपको दिख रहा होगा कि किस तरह से हमारा ये जल रहा है। और ये मल्टीपल स्विच हैं दो अलग-अलग लाइट को ऑन या ऑफ़ करने के लिए। तो इससे हमारा एक लाइट ऑफ़ होता है और दूसरे से हमारा दूसरा लाइट ऑफ़ होता है। तो इस तरह से हम यहाँ इसे मल्टीपल भी ऑन ऑफ़ कर सकते हैं। और इसका एक स्विच भी है जिससे हमारे दोनों लाइट एक साथ ऑन हो जाएंगी। तो वो स्विच हमारा ये है, आप देख सकते हैं इस स्विच से हमारे एक साथ दोनों लाइट और जलने लगती हैं और इसको हम मल्टीपली ऑपरेट भी कर सकते हैं स्विच की स्विच की मदद से। तो इस तरह से दोस्तों ये हमारी लाइट होती है। और दोस्तों अब से जो हमारी video आने वाली हैं दोस्तों वो फुल video आने वाली हैं, क्योंकि दोस्तों हम शॉर्ट में पहले बहुत दिखाते थे, अब हम फुल में video आपको लेके आएंगे। तो दोस्तों ये है इसका एसी कॉट लीड, जो कि दोस्तों इसमें हम काटने वाले हैं और इसमें 220 सप्लाई देखने वाले हैं अलग केबल के थ्रू और उसमें फ्लेक्सिबल लगा के। तो किस तरह से दोस्तों हम इसको लगाने वाले हैं, तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये है इमरजेंसी गेट। तो यहाँ से दोस्तों हमको फ्लेक्सिबल लेके लाइट को Emergency एग्जिट के ऊपर इसको इस तरह से माउंट करना है, जो कि दोस्तों इसमें आपको देख रखा है, जो ये निशान दे रखे हैं, ये हमको सबसे पहले दीवार के ऊपर रखना है और उसके ऊपर रखने के बाद हमको पेचकस या स्क्रू की मदद से हमको निशान लगा लेना है वॉल पे और ड्रिल मशीन से होल करके यहाँ पे हमको ये वॉल लाइट को लटका देना है, यानी कि फीसर लगा के और स्क्रू लगा के। तो दोस्तों आगे आपको देखने को मिलेगा कि किस तरह से हम इसको लगाएंगे और किस तरह से हम इसकी मार्किंग करते हैं स्क्रू की जगह को। तो दोस्तों इस तरह से हमने लाइट को ले लिया है और लाइट लेने के बाद दोस्तों हमने यहाँ पे मार्किंग कर ली है। और मार्किंग करने के बाद दोस्तों यहाँ पे हमने दो निशान लगा दिए हैं, आपको दिख रहे होंगे कैमरे में। और यहाँ पे ड्रिल मशीन से सबसे पहले होल करेंगे और होल दोस्तों इतना करेंगे जितना हमारा फीसर जाएगा, यानी कि पीवीसी की जो सीट होती है ये वाली थोड़ी गिट्टी होती है, ये इतना ही करेंगे। सिक्स एम एम की गिट्टी होती है तो सिक्स एम एम की बीट से हम इसको होल करके गिट्टी फंसा के और उसमें जो मशीन स्क्रू आते हैं उसको हम डालेंगे। तो वो हमने प्रॉपर कस दिया है। अब आती है दोस्तों इसकी केबल की बारी। तो केबल हमने दोस्तों कट कर दिया यहाँ से और सबसे पहले हमको जो वाइट कलर की हमारे पास केबल है टू कोर की ये वाली, तो इसको हमको छीलना है और इसके कनेक्शन प्रॉपर करना है और टेप भी अच्छे से लगाना है। टेप में कोई भी कंजूसी नहीं होनी चाहिए यहाँ पे। तो हमने ये टू कोर की केबल है दोस्तों, इसको प्लायर की मदद से हम इसको छील रहे हैं और ये दोस्तों वन एम एम की हमारा इसमें केबल लगेगी, यानी कि जो ये इमरजेंसी लाइट होती है बहुत करंट लेती है। तो सबसे पहले हम इसको हैंग कर देंगे, ऊपर लटका देंगे और लटकाने के बाद दोस्तों इसमें जो हमारा जो चटकनी वाला लाइट है इसको एक राउंड लाइट के ऊपर लेके कर देंगे, क्योंकि ज़्यादा नहीं लटकना चाहिए। तो इसको हम ऑफ़ कर देंगे और ऑफ़ करने के बाद दोस्तों सबसे पहले हम करेंगे मेजर कि हमारा कितना वायर लगने वाला है। तो यहाँ से यहाँ तक हमने अपना मेजर कर लिया और इसको हम कट कर देंगे। कट करने के बाद दोस्तों सबसे पहले हमको इसको फ्लेक्सिबल में डालेंगे, क्योंकि हमने जो ब्लैक कलर का इसके साथ एसी कॉट लीड था वो काट के वाइट कलर का केबल जोड़ दिया है और इस सभी को हम फ्लेक्सिबल में इस तरह से उतारेंगे जिस जैसे कि हमारा वायर छोटा ना पड़े और हमने पहले ही फ्लेक्सिबल नाप लिया है और अच्छे से फिनिशिंग देंगे। दोस्तों कंपनी में जो काम होता है वहाँ पे फिनिशिंग देना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि दोस्तों उनको चाहिए फिनिशिंग और हर एक वायर चाहिए उनको फ्लेक्सिबल के अंदर। तो इस तरह से हमने यहाँ तक नाप लिया, जो हमारा जंक्शन बॉक्स आ रहा है जंक्शन बॉक्स तक दोस्तों हमने नाप लिया है अपना वायर और फ्लेक्सिबल। तो इस तरह से हम दोस्तों यहाँ पे एक बीस एम एम का सैडल ठोक देंगे, क्योंकि जो हमारे पास फ्लेक्सिबल पाइप है वो बीस एम एम का ही है। अगर दोस्तों पच्चीस एम एम का सैडल होता और पच्चीस एम एम का पाइप होता फ्लेक्सिबल, तो हम पच्चीस एम एम का ही सैडल लगाते। तो यहाँ तक दोस्तों हमारा काम हो चुका है और सब अब हमने जंक्शन खोल लिया है और जंक्शन खोलने पर आप देख सकते हैं इसमें निकलते हैं इतनी वायर। तो वायर दोस्तों आप देख सकते हैं जो हमारे हाथ में जो लग रही है इस टाइम जो ब्लैक और रेड एक साथ हैं, तो दोस्तों ये है न्यूट्रल वायर और जो नीचे ब्लैक लटका हुआ है जिसमें हमारा टेप लगा है दोस्तों वह है हमारा फेज वायर, जो कि दोस्तों स्विच से कंट्रोल होगा, यानी कि हाफ वायर। तो सबसे पहले हम न्यूट्रल वायर को लगा लेंगे और सबसे पहले करंट चेक करेंगे, न्यूट्रल में आ तो नहीं रहा है, कहीं फेस आ रहा हो न्यूट्रल में। बाजी बहुत सी जगह दोस्तों होता है कि न्यूट्रल में भी फेस आता है कनेक्शन उल्टा होने पर, तो सब इसमें हमारा न्यूट्रल में करंट नहीं आ रहा और टेस्टर से ज़रूर चेक करेंगे दोस्तों कि करंट रिवर्स तो नहीं आ रहा, कहीं से ऑन तो नहीं है। अगर दोस्तों आप न्यू टेक्नीशियन हैं, यानी कि नए इलेक्ट्रीशियन बने हैं अभी और अभी काम के बारे में इतनी नॉलेज नहीं है, तो सबसे पहले आप पावर सप्लाई को ऑफ कीजिए, फिर ये सब काम कीजिए। तो दोस्तों ऐसा ना कीजिए कि हम ये काम कर रहे हैं तो आप भी इस काम को कर सकते हैं। दोस्तों ऐसा कुछ भी नहीं है। इलेक्ट्रिसिटी से दोस्तों सबको डर लगता है और हमने भी पहले से चेक किया था टेस्टर से कि हमें भी कोई करंट लगे नहीं। और दोस्तों टेप की बात करें तो टेप यहाँ पे प्रॉपर रहना चाहिए, टेप में कंजूसी बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए। अगर दोस्तों टेप में आप कंजूसी करेंगे तो शॉर्ट सर्किट होने के बहुत चांस हैं। तो ये दोस्तों प्रॉपर कनेक्शन हमने कर दिया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो ब्लैक वाला है वो हाफ वायर है और ब्लैक और रेड दोस्तों एक साथ कनेक्टेड है, वो है हमारा न्यूट्रल वायर। तो कुछ इस तरह से हमने कर दिया है। अब लेंगे दोस्तों यहाँ पे हम एक सीट, और सीट दोस्तों जंक्शन सीट पे हम किस तरह से लगाने वाले हैं, प्रॉपर स्क्रू करके लगाएंगे। अगर दोस्तों आपका स्क्रू बड़ा है तो आप उसको कट भी कर सकते हैं।
तो दोस्तों इस तरह से हमारा ये हो गया है और इसको प्रॉपर टाइट करेंगे, लूज बिल्कुल भी नहीं छोड़ेंगे। तो दोस्तों video में आपको पसंद आ रही है तो एक लाइक तो बनता है दोस्तों, इतनी मेहनत के साथ आपके लिए video शूट करते हैं और video एडिट करके डालते हैं। तो अगर स्क्रू बड़े हो तो इसको आप प्लायर की मदद से काट सकते हैं और काटने के बाद दोस्तों अच्छे से आप इसको टाइट करना है, क्योंकि यहाँ पे फ्लेक्सिबल है तो थोड़ा गड़बड़ तो करेगा ही। तो गड़बड़ से कोई मतलब नहीं है दोस्तों, आपको काम करना है वो जेन्युइन काम करना चाहिए, जैसे कोई भी आपके को देखे तो आपके काम की तारीफ़ करे और उसी हिसाब से दोस्तों काम फिर आपको मिलता रहेगा। अगर आप दोस्तों पहली बार में ही फिनिशिंग के साथ काम नहीं करेंगे तो आगे आपको कोई नहीं बुलाने वाला। तो इसीलिए दोस्तों फिनिशिंग देना बहुत ज़रूरी है। जंक्शन को दोस्तों एक पेच कस जाए बहुत काफ़ी है। अगर दोस्तों दोनों आपके होल हैं तो आप दोनों पेच भी कस सकते हैं, बट एक पेच से भी दोस्तों अच्छे से टिका रहता है कि कहीं नहीं जाने वाला। तो इस तरह से दोस्तों हमने एक लगा दिया है और इसके साथ दोस्तों एक हम भी बारह एम एम का एक हम सैडल भी लगाएंगे इस तरह से, जो सिक्स एम एम या बारह M M ten M M का आता है सैडल, उसको लगाएंगे। तो इस तरह से हम हैमर की मदद से इसको ठोक देंगे। तो इस तरह से दोस्तों हमारा ये काम होता है और आप देख सकते हैं इस तरह से कुछ हमने फिनिशिंग दिया है Exit light का। तो यहाँ पे दोस्तों Exit light चल चुकी है और प्रॉपर कनेक्शन कर दिया है। एक बार मैं दोस्तों आपको लाइट जला के दिखा देता हूँ। तो इस तरह से दोस्तों ये दोनों लाइट जलेंगी। जब दोस्तों अंधेरा होगा, यानी कि जनरेटर की सप्लाई भी नहीं रहेगी और ग्रिड की सप्लाई भी नहीं रहेगी, तब उस कंडीशन में जो मेन गेट देख दिखाने के लिए वर्कर जो होते हैं उनके लिए मेन गेट दिखाने के लिए ये emergency light exit light use की जाती है। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों आज की ये video आपको पसंद आई है। अगर दोस्तों video पसंद आई है तो video को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन को कीजिए प्रेस, ताकि आपको मिल सके फ्यूचर में आने वाली न्यू video की नोटिफिकेशन सबसे पहले। तो दोस्तों हम मिलते हैं किसी नेक्स्ट video में और किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ।